दोस्तों नमस्कार। दोस्तों इस वीडियो में हम कब्ज व एसिडिटी में उपयोगी रस के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों अगर कब्ज रहती है, भयंकर कब्ज के शिकार हैं, मल सख्त गांठदार हो जाता है, आंतों में गर्मी बढ़ने के कारण मल त्याग में परेशानी होती है, गैस अधिक बनती है, बदबूदार गैस वातावरण व शरीर को परेशान कर रही है, तो शरीर आंतों में फाइबर व जलीय तत्वों की आवश्यकता है। यही नहीं, शीतकारी तथा अनावश्यक गर्मी को कम करने वाले पदार्थों का प्रयोग लाभ कर सकता है, क्योंकि शीत प्रकृति के पदार्थ न केवल अनावश्यक फालतू गर्मी विषैले पदार्थों का नाश करते हैं, बल्कि आंतों में जलीय तत्व की भी मात्रा बढ़ाकर मल को पतला करके बाहर निकालने में भी मदद करते हैं, जिससे मलोत्सर्जन यानी एक्सक्रीशन जो एक्टिविटीज है वो खुलकर होने लगती है, संतुष्टिपूर्ण होने लगती है। इस प्रकार गन्ने का रस खूब शीतलता देने वाला, मधुर तरावट लाने वाला, जलीय तत्वों की पूर्ति करने वाला होता है। अतः कुछ दिन नियमित गन्ने का रस पुदीना, काला नमक आदि वातनाशक पाचक पदार्थों के साथ पिलाने से लाभ होने लगता है और कब्ज भागने लगती है, पेट व आंतें खुलकर साफ हो जाती हैं, जिससे शरीर हल्का शुद्धता का अनुभव करने लगता है। इस प्रकार गन्ने के रस जो कब्ज जैसी परेशानी में भी खूब उपयोगी है, लाभकारी है। अब दोस्तों बात करते हैं कि क्या गन्ने का रस जो है अम्लता यानी पित्त वृद्धि को, एसिडिटी को भी नाश करने में उपयोगी है। तो दोस्तों बता दें, अम्लपित्त जिसे एसिडिटी भी कहते हैं की परेशानी होने पर भोजन नली, कंठ, पेट, कलेजे पर तीव्र जलन होने लगती है, जिससे रोगी बेचैन हो उठता है। यही नहीं, यह परेशानी पाचन तंत्र की गड़बड़ी, अनावश्यक व ठसाठस खाने की आदत, अधिक तला भुना खाने के कारण होने लगती है, क्योंकि ऐसा करने से पाचन तंत्र कमजोर होने लगता है, पित्त रस बिगड़ने लगता है और अम्लता वृद्धि की परेशानी हो जाती है। इसके लिए ईख के रस में भुना जीरा, सेंधा नमक मिलाकर पिलाने से आराम आने लगता है और पेट की जो समस्या है, परेशानी है, वह ठीक हो जाती है। इस प्रकार गन्ने का रस खूब उपयोगी है। तो दोस्तों जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने में अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं गन्ने के बारे में और अधिक जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय आयुर्वेद।